अब मैं विनेश होगाट जी से आग्रह करूंगा कि वो अपने विचार व्यक्त करें सबसे पहले तो मैं पूरे देशवासियों का बहुत बहुत धन्यावाद कहना चाहते हूँ आप मीडिया परसंस का भी क्योंकि आप लोग ही हम लोगों को इतना थ्रू आउट जर्णी रैसलिंग में आपने सपोर्ट किया है तो मैं उमीद करती हूँ कि मैं आपके उमीदों पे खरा उतरूं फिल्कुल और कॉंग्रेस पार्टी का मैं बहुत बहुत धन्यावाद करती हूँ क्योंकि जब बोलते हैं ना कि बुरे टाइम में पता लगता है कि अपना कौन है जब हम रोड पे गसीटे जा रहे थे तो छोड़ के BJP को देश में जितनी भी पार्टिया हैं वो हमारे साथ में थी हमारे दर्द को समज पा रही थी, हमारे आसूँ को समझ पा रही थी मैं बहुत प्राउड फिल कर रहे हूँ कि मैं एक ऐसी पार्टी में एक ऐसी विचारधारा में हूँ जो महिलाओं के साथ हो रहा अन्याए और उनके साथ बुरे बरताओं के खिलाफ खड़ी है वो लड़ाई लड़ने के तयार है सड़क से लेके संसत तक और मैं भी स्वास दिलाते हूं पूरे देश वासियो को कि जो महनत जो लगन से हमने wrestling में काम किया है हम चाहते हैं कि देश के हर एक नागरी को जो दर्द जो तकलिफ हमने जेली है खास कर महिलाओं के लिए हर एक उस महिला के साथ में हम खड़े हैं जो अपने आपको लाचार अपने आपको बेबस समझती है कि रैस्लिंग में मैंने पूरा कोशिश किया कि मैं जितनी भी मैलाओं को छोटी बचियों को इंस्पायर कर सकते हूं मैं चाहती तो मत जंतर मंतर पे रैस्लिंग छोड़ सकती थी और सभी लोग भी मान रहे थे पूरा देश इस चीज बहुत विश्वास कर रहा था क्योंकि कि बीजे-पी-आई-टी-सेल ने उस चीज को साबीत करने की कोशिश की थी कि हम चले वे कार्थूस हैं हम खतम हो गए हैं हम पोलिक्स कर रहे हैं उन्होंने बोला मैं नेशनल नहीं खेलना चाहती, मैंने नेशनल चैंपिंशिप खेला उन्होंने बोला ये ट्राइल्स दे के नहीं जाना चाहते, मैंने ट्राइल्स भी दिया उन्होंने बोला कि यह उलम्पिक्स लेवल तक नहीं जाना चाहते हैं मैं उलम्पिक्स में गई, मैं फाइनल्स में गई अनफोर्चुनेटली परमातमा को कोई और चीज मनजूर होगी एक चीज मुझे पता है कि जब महनत आप करते हो तो जरूरी नहीं कि आपको उसी दिशा में मिले, कई बार दूसरी चीजों में भी आपको वो फल मिल जाता है और परमातमा ने मुझे मेरे देश के लोगों की सेवा करने का जो मोका दिया है वो मैं मानते हूं कि उससे बड़ा पुन्य का काम कोई नहीं हो सकता है मेरे लिए बहुत प्रावड की बात है, बहुत एक मैं नई पाई के सुरुवात करे हूँ आज से मैं चाहते हूं कि जो हमने फेस किया है जे खिलाडी होने के नाते उन सब खिलाडीों को वो चीज ना फेस करने पड़े, हम उनकी लड़ाई में साथ है साइद उनको आज हिम्मत मिले कि जो पार्टिया पावर में रहती है, साइद वो साथ में नहीं खड़ी हो लेकिन उनके बहन बाई हैं, जो उनके साथ में खड़े हैं और उनके पता है स्पोर्ट में कितना गलत होता आया है, नहीं बोल पाते हैं कि लाड़ी आप हमसे देख लो बजरंग के उपर डोप का बेन लगा दिया चार साल का सिर्फ किसी लिए कि सिर्फ उन्होंने आवाज उठाई थी हमारे साथ बैठके तो उसका बुगदान हम कर रहे हैं आज तक कर रहे हैं लेकिन हम ड्रेंगे नहीं पिछे नहीं अटेंगे जो लड़ाई थी वो जारी है खतम नहीं हुई है कोर्ट में हमारा केस चल रहा है वो लड़ाई भी हम जितेंगे जिन्दगी की जंग भी हम जितेंगे खेल में जैसे हमने कभी हार नहीं मानी है तो हम इस नई प्लेट फोर्म पे जो मारे हैं देश की सेवा का भाव और सिरफ बोलने तक सिमित नहीं रहेगा ये हम दिल से अमने खेल किया है और दिल से हम ये काम करेंगे जी जान से मैनत करेंगे अपने लोगों के बीच में रहेंगे जो भी हम अपने लोगों का भला कर सकते हैं चाहिए कितना ही परसेंट अमारे आथ में होगा वो हम करने की कोशिश करेंगे और मैं अपनी बेहनों को बताना चाहते हूं कि आपकी बेहन आपके साथ में है, किसी भी मुसीबत में, किसी भी पल, किसी भी छण, आप ऐसे मत समझना कोई भी आपके साथ में नहीं है, जब कोई नहीं खड़ा होगा तो मैं आपके साथ में जरूर खड़ी रहोंगी